किसी भी कंपनी के फ़ूड से कैट को उनका डेली salt रिक्वायरमेंट मिलना चाहिए, क्योंकि ये बहुत इंपॉर्टेंट है उनके नॉर्मल बॉडी फ़ंक्शन के लिए। और अगर salt ज़्यादा हो जाए तो ये डेंजरस भी हो सकता है और डेडली भी। चलिए जानते हैं कैट्स के कमर्शियल फ़ूड में salt कितना होना चाहिए और कितना नहीं। दी जर्नल ऑफ़ न्यूट्रिशन के हिसाब से एवरेज साइज़ कैट्स की डेली salt रिक्वायरमेंट होती है 21 ट्वेंटी बट काफ़ी सारे Commercial Cat Food में इससे ज़्यादा salt भी होती है, जो कि अच्छी नहीं है। द नेशनल रिसर्च काउंसिल जो कि एक अमेरिकन काउंसिल है, ये रिकमेंड करती है कि 42 mg से ज़्यादा salt इंटेक नहीं होना चाहिए। किसी भी कंपनी के फ़ूड इंग्रेडिएंट लेबल पर salt मेंशन होना चाहिए। उसमें कितना परसेंटेज salt यूज़ किया गया है, वो भी मेंशन होना चाहिए। और काफ़ी कंपनी salt को दूसरे नाम लिखती है, जैसे कि सोडियम। सोडियम भी एक टाइप का salt है। और काफ़ी लोगों को डिफ़िकल्टी भी होती है, क्योंकि ऐसे कुछ अलग नाम लिखे होते हैं तो पढ़ने में उनको दिक्कत आती है। तो ऐसे में वेट रिकमेंडेशन ली जा सकती है। लो सोडियम डाइट कौन से कौन से मार्केट्स में अवेलेबल है, आप वो आप अपने वेट्स को पूछ सकते हैं। काफ़ी cat treats and wet food में भी salt होता है। और अगर हम अपने प्लेट से भी कभी कभी अपने पेट्स को खाना खिला देते हैं तो याद रखिए हमारे खाने में भी salt होता है तो ऐसा नहीं करना चाहिए, क्योंकि उनकी जो डेली रिक्वायरमेंट है उससे ज़्यादा salt का इंटेक हो सकता है। चलिए जान लेते हैं कि Cat Food में salt क्यों होता है। वैसे तो dog food में भी salt होता है। Salt इसलिए डाला जाता है ताकि ये टेस्ट को इन्हेंस करे और प्रिजर्वेटिव का भी काम करता है। ड्राई फ़ूड में ज़्यादा salt होता है as compare to wet food, क्योंकि ड्राई फ़ूड बड़े बड़े बैग्स में भी आते हैं और ये एक मेन मील होता है, जबकि वेट फ़ूड छोटे छोटे पाउचेस में आते हैं और इन्हें जल्द से जल्द कंज्यूम करना पड़ता है क्योंकि इसमें कम salt होता है। तो चलिए जानते हैं कि एक्सेसिव salt Cat Food में क्यों डेंजरस हो सकता है। एक्स्ट्रा salt होने से काफ़ी उसे नुकसान हो सकता है, ज़्यादा salt टॉक्सिक होता है और अगर ऐसा होता है आपके कैट्स में तो उसके सिम्टम्स कुछ इस तरह से हो गए वॉमिटिंग, डायरिया, सीजर्स मतलब कि फीट्स, ज़्यादा पानी पीना या ज़्यादा यूरिन पास करना। अगर ऐसे कुछ सिम्टम्स आपको दिख रहे हैं तो प्लीज़ ऑनलाइन रिसर्च मत कीजिए और अपने वेट को दिखाइए, उसे डायग्नोस करवाइए और प्रॉपर ट्रीटमेंट चालू करवाइए। ज़रूरी नहीं कि Cat Food से ही ऐसे कुछ इश्यूज़ हो, हो सकता है कि बाहर के गंदे पानी से या फिर अगर आपके घर में फ़िश टैंक है उसके पानी से भी ये सारी इश्यूज़ हो सकते हैं। तो आज के वीडियो में इतना ही। I hope आज का वीडियो आपको हेल्पफुल लगा हो, और अगर हाँ तो प्लीज़ इस वीडियो को लाइक एंड शेयर कर दीजिए, और अगर आपने अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया हो तो प्लीज़ सब्सक्राइब कर दीजिए और बेल बटन को भी प्रेस कर दीजिए। Thank you.